पिछले एपिसोड में बहुत सारे डीमन गॉड हाउचेन के ऊपर गुस्सा होने लगे थे, क्योंकि हाउचेन के वजह से उन सभी के सक्सेसर फैंटेसी पैराडाइज में मारे गए थे। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि हाउचेन मास्टर हान के साथ में होता है, जहां पर वे उसे कहते हैं कि लीडर ने सुना कि तुम्हारा ब्लू रेन लाइट हिबिस्कस अभी भी इवॉल्व हो रहा है, लेकिन असल में इस समय वो अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले तुम सिंह में ऑक्शन हाउस में जाओ, क्योंकि हो सकता है कि शायद वहां से तुम किसी चीज को हासिल कर सको। जिसके बाद हम देखते हैं कि ऐसी बात सुनकर हाउचेन लाइट गॉडेस के बारे में याद करने लगा था, जिन्होंने कि हाउचेन से कहा था कि तुम्हारे लिए मेरे पास में गिफ्ट है और तुम्हें इसके बारे में बहुत ही जल्द पता भी चलेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन लाइट गॉडेस की बातों को याद करके इसके बारे में सोचने लगा था और फिर कहने लगता है कि कहीं यह चीज असल में इसी के बारे में तो नहीं है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि वे सभी होली सिटी में वापस आ गए थे, जहां पर किचन बहुत ही ज्यादा खुश हो गई होती है और कहने लगती है कि प्रिंसेस अब फिर से होली सिटी में वापस आ गई। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सीमा सियान के मन में बहुत सारा सवाल चल रहा था, इसीलिए वो हाओचेन से पूछने लगता है कि हम जैसे ही होली सिटी में वापस आए तब उसके तुरंत बाद हम सीधे ऑक्शन हाउस में क्यों जा रहे हैं। इसी के साथ वो उससे पूछता है कि क्या ऑक्शन हाउस में हमारे लिए कोई ट्रेजर है। तब इस पर हाओचेन उससे कहता है कि सबसे पहले तुम वहाँ पर चलो, जिसके बाद तुम्हें तो खुद इसके बारे में पता चल ही जाएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब सीमा सियान भी इसकी बात मानने के लिए रेडी हो गया था और अब इस तरह से वे ऑक्शन हाउस के अंदर आकर बैठ गए थे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि चेन यहाँ के नजारे को देख पूरी तरह से हैरान होती है और फिर वो सोचने लगती है कि आखिरकार यहाँ पर किस ट्रेजर का ऑक्शन होगा। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि अब एक लेडी भी यहाँ पर आ गई थी और वो यहाँ पर आए हुए सभी लोगों का welcome करने लगती है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि सीमा सियान इसके ब्यूटी को देख हैरान हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि क्या यहाँ के सभी ऑक्शनर इतने ही ज्यादा ब्यूटीफुल हैं। तब इसकी ऐसी बात सुनकर लिन सिन उससे कहने लगता है कि गंजे क्या तुम उसके तरफ अट्रैक्ट होने लगे। लेकिन इस पर सीमा सियान उससे कहने लगता है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि मैं तो इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, बल्कि मेरी लवर तो ऐसी होगी जिसके पास में लंबे बाल होंगे और इसी के साथ वो बिल्कुल एक फ्लावर के जैसे मासूम होगी। तभी अचानक से हम देखते हैं कि यहाँ के सभी लाइट बंद हो गए थे और अब इस तरह से यहाँ पर एक और लेडी की एंट्री होती है जिसके पास में कि लंबे लंबे बाल थे। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि सीमा सियान इसे देखते ही पूरी तरह से हैरान हो गया था और वो एक पल के लिए भी इसके ऊपर से अपने नजर को नहीं हटा पा रहा था। इसके अलावा हम देखते हैं कि वह तो इस लड़की के साथ में अपने ख्यालों में खो जाता है और इसी के दौरान वो लिन सिन को किस भी करने वाला था। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके ऐसे हरकत के लिए लिन सिन उसका नाक तोड़ देता है और फिर उससे कहता है कि क्या तुम अपने जिस लवर के बारे में बात कर रहे थे वो यही है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो फिर से उस लड़की को देख बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो गया था और फिर वह हानियू से कहने लगता है कि वह तो बिल्कुल मेरे ड्रीम लवर के जैसे दिखाई दे रही है। इसीलिए वह हानियू से कहने लगता है कि जरा तो मुझे एक बार पंच तो करो, क्योंकि कहीं ऐसा तो नहीं कि यह कोई मेरा सपना है। जिसके बाद हम देखते हैं कि ऐसी बात सुनकर हानियू से पंच करता है। इसीलिए सीमा सियान कहने लगता है कि यह तो पूरी तरह से असली है और अब मैं इस लड़की को अपना जरूर बनाऊंगा। इसके अलावा हम देखते हैं कि वह तो उसे मिलने के लिए नीचे भी जाने लगा था, लेकिन तभी हानियू से रोकते हुए कहता है कि जरा तुम अपने ऊपर कंट्रोल तो करो। तब उसे ऐसा करता हुआ देख हाओचेन सीमा सियान से कहता है कि तुम इसके बारे में बिल्कुल भी चिंता ना करो, क्योंकि ये ऑप्शन जैसे ही खत्म होगा तब उसके बाद तुम लिन सिन को अपने साथ लेकर उसे खोज लेना। जिसके बाद हम देखते हैं कि ऐसी बात सुनकर अब सीमा सियान भी इसके लिए मान गया होता है। तभी रेड ड्रेस वाली लेडी कहने लगती है कि यह ऑप्शन थोड़ा सा स्पेशल है, इसीलिए हमने होली अलायंस ऑक्शन हाउस से यंग मास्टर को इन्वाइट किया है।
इसके बाद हमें पता चलता है कि उसका नाम मिस फेंग लिंगर है, जो कि अब यहाँ के ऑक्शन के रूल के बारे में अनाउंस करने के लिए रेडी हो गई थी। इसके बाद वो इनसे कहने लगती है कि इस ऑक्शन में केवल एक ही लॉट है, लेकिन असल में इसका ऑक्शन मनी के द्वारा नहीं होगा, बल्कि वो आइटम जिस किसी को भी अपना मास्टर चूज कर लेगा तब उसके बाद से वो आइटम उसी आदमी का हो जाएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर वे सभी थोड़े से हैरान हो गए थे और सीमासियान कहने लगता है कि क्या हम इसे सच में बिना मनी के भी ले जा सकते हैं। लेकिन इस पर हाओचेन उससे कहता है कि अभी तुम्हें इसके बारे में ज्यादा एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस आइटम के बारे में ऐसी बात है तो फिर इसके मास्टर को चूज करने का कंडीशन भी बहुत ही डिफिकल्ट होगा। तभी मिस फेंग इनसे बताने लगती है कि यह असल में एक लीजेंडरी स्वॉर्ड है जिसका यूज करके इसके फर्स्ट ओनर ने लाइट को ओपन कर दिया था और इस तरह से वे पूरे कॉन्टिनेंट में लाइट लेकर आए थे। फिर वो आगे इनसे कहती है कि जब इसके सेकेंड ओनर ने इसका यूज किया था तब उस वक्त उन्होंने इसका यूज करके सात डीमन को मारा था। इसके अलावा इनको पता चलता है कि इस स्वॉर्ड ने तो डीमन एम्परर को भी इंजर्ड कर दिया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब उधर बाकी सभी लोग भी इसके बारे में जानने के लिए एक्साइटेड हो गए होते हैं। इसीलिए मिस फेंग इनसे बताने लगती है कि ये डीमन के ब्लड को पीता है और इसका जन्म असल में लोगों को लाइट देने के लिए हुआ है। फिर वो आगे इनसे बताने लगती है कि आज से 200 साल पहले इस स्वॉर्ड का use bright sword god Yi Singh ने किया था और इसीलिए ये वॉरियर पैलेस का मिथिकल स्वॉर्ड है। इसके अलावा हमें पता चलता है कि आज से हजार साल पहले लाइट गॉडेस ने भी इसका यूज किया था। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो स्वॉर्ड जैसे ही सामने आती है, इसे देखते ही हाओचेन पूरी तरह से हैरान हो गया था, क्योंकि ये लीजेंडरी स्वॉर्ड असल में लाइट गॉडेस का लाइट स्वॉर्ड होता है और इसीलिए वो सोचने लगता है कि क्या लाइट गॉडेस यह स्वॉर्ड मुझे गिफ्ट के रूप में देना चाहती है। लेकिन तभी हमें पता चलता है कि जब लाइट गॉड की डेथ हुई थी तभी से इस लाइट स्वॉर्ड ने खुद को सील कर लिया है और इसीलिए उसके बाद से वो कभी भी वहाँ से बाहर नहीं आया। जिसके बाद मिस फेंग से कहने लगती है कि जो कोई भी उस स्वॉर्ड को वहाँ से बाहर निकालने में कामयाब हो गया तब इस तरह से यह स्वॉर्ड उसकी हो जाएगी। तब इसके बारे में सुनते ही यहाँ पर आए हुए सभी लोग इसके लिए काफी एक्साइटेड हो गए थे और इसके बाद हम देखते हैं कि वे सभी इसके लिए ट्राई करने के लिए भी आने लगे थे। तभी हानियो कहने लगता है कि जिस समय इस स्वॉर्ड ने खुद को सील किया था तब उस वक्त भी बहुत सारे लोगों ने इसे बाहर निकालने की कोशिश की थी, यहाँ तक कि उस समय डिवाइन सिन लाइट ने भी इसके लिए ट्राई किया था, लेकिन इसके बाद भी कोई भी इसमें कामयाब नहीं हो सका। लेकिन तभी इसकी ऐसी बात सुनकर लिन सिन कहने लगता है कि मुझे अपने लीडर के ऊपर पूरा यकीन है, इसीलिए अगर उस समय कोई भी इसे बाहर निकालने में कामयाब नहीं हो सका तो क्या हुआ, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि हमारा लीडर हाओचेन ऐसा जरूर करेगा। इसी के साथ वो कहने लगता है कि हाओचेन के पास में तो खुद लाइट गॉडेस का भी फेवर है, जिसके वजह से मुझे ऐसा लगता है कि यह चीज इसके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होगी। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि लेवल एट वाला एक वॉरियर इसे निकालने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहा था, लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो इसमें कामयाब नहीं हो पाता और इसके अंदर से निकलने वाले पावर के वजह से यहाँ के बहुत सारे लोग इंजर्ड भी होने वाले थे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हाओचेन ने अपने पावर का यूज करके इनको जख्मी होने से बचा लिया था, जबकि हानी और सीमासियान उन दोनों लेडी को अपने बाहों में लेकर नीचे आ जाते हैं। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हानी उस लेडी के कमर के ऊपर अपना हाथ रख के उसे अपने तरफ खींच लेता है, जिसे देख अब सीमासियान भी मिस फेंग के साथ में ऐसा करने के लिए रेडी हो गया था। लेकिन वो जैसे ही ऐसा करने का ट्राई करता है मिस फेंग उसे जोर का थप्पड़ लगा देती है। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि अब हाओचेन भी यहाँ पर ट्राई करने के लिए रेडी हो गया था, इसीलिए वो जैसे ही नीचे आता है इसके लाइट ऑरा को मिस पिंग पूरी तरह से हैरान हो जाती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि वो स्वॉर्ड भी अपने आप ही एक्टिवेट होने लगी थी। तब इसे देख सभी हैरान होते हुए कहने लगते हैं कि अभी तो उसने इसे टच भी नहीं किया और फिर वो बात करने लगते हैं कि आखिरकार वो किस लेवल में है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन अब उस स्वॉर्ड को यहाँ से निकालने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गया होता है और इसी के साथ वो लाइट गॉडेस को thank you बोलते हुए कहता है कि मैं इसे बहुत ही अच्छे से संभाल कर रखूंगा। तो अभी लाइट गॉडेस कहने लगती है कि स्वॉर्ड के पास में भी एक सील है, इसलिए सही समय आने पर यह खुद ही अनब्लॉक हो जाएगा, जिसके बाद तुम इस स्वॉर्ड के असली पावर को देख पाओगे। अब इतनी बात कहने के बाद वह हाओचेन से कहती है कि लाइट तुम्हें गाइड करेगी, लेकिन गॉड की असली लाइट केवल अंधकार के गहराइयों में ही खिलेगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर हाओचेन भी इसके लिए रेडी हो गया था और फिर वो कहना लगता है कि यही तो मेरा फ्यूचर है। लेकिन तभी फिर लाइट गॉडेस कहने लगती है कि अब यह पूरी तरह से तुम्हारे ऊपर है, क्योंकि अभी भी यहाँ पर हायर गॉड के इम्प्रिंट है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि यहाँ के नजारे को देखते ही सभी लोग पूरी तरह से हैरान हो गए थे और वे सभी हैरान होते हुए कहते हैं कि उसके पीछे तो खुद लाइट गॉडेस है और उसके अलावा वह तो गॉड के पावर को लेने के लिए भी काबिल है। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन के बॉडी में लाइट गॉडेस की पावर आ गई थी और अब इस तरह से वो लाइट स्वॉर्ड को वहाँ से निकालने में कामयाब हो गया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब इसके वजह से यहाँ के लोग और भी ज्यादा हैरान हो गए होते हैं और फिर वे कहने लगते हैं कि इसके पहले तो बहुत सारे लोगों ने इसे हासिल करने के लिए ट्राई किया था, लेकिन उसके बाद भी उसमें से कोई भी ऐसा करने के लिए कामयाब नहीं हो सका था। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन और उसके सभी साथी इटर्नल टावर के अंदर आ गए थे, जहां पर कि हाओचेन ने इस स्वॉर्ड की मदद से यहाँ के ट्रायल को बहुत ही आसानी से पास कर लिया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके ऐसे पावर को देख सीमा सियान भी हैरान होता है और फिर वो हाओचेन से कहता है कि बॉस आपका स्वॉर्ड तो सच में बहुत ही ज्यादा औसम है, क्योंकि इसके पहले तो हम इस लेवल में बहुत ही लंबे टाइम से फंसे हुए थे, जबकि आज आपने तो केवल अपने एक ही अटैक से सभी स्केलेटन को मार दिया। तभी हाओचेन कहना लगता है कि यह स्वॉर्ड भले ही मुझे लाइट गॉडेस के द्वारा दिया गया है, लेकिन इसके बाद भी यह तो वॉरियर हॉल का मिथिकल स्वॉर्ड भी है, इसलिए जब मुझे चांस मिलेगा मुझे वॉरियर हॉल में जाकर उनसे परमिशन लेना होगा, क्योंकि केवल उसी के बाद मैं इसका बैटलफील्ड में यूज कर पाऊंगा। इसके बाद वो इनसे कहना लगता है कि जब हम इटर्नल टावर से बाहर जाएंगे तो फिर जैसे ही हमारी स्पिरिचुअल पावर 6000 पॉइंट तक पहुंच जाएगी, तब उसके बाद हम डीमन हंटिंग टावर में जाकर कमांडर लेवल में अपग्रेड कर लेंगे। लेकिन अभी के लिए हम देखते हैं कि वे यहाँ के ट्रायल के लेवल सिक्स में पार्टिसिपेट करने वाले थे, जो कि यहाँ के फर्स्ट लेवल का लास्ट लेवल होता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात सुनकर उसके सभी साथी भी इसके लिए रेडी हो गए थे, लेकिन अभी केवल हाओचेन जैसे ही उसके अंदर जाता है, यहाँ का गेट तुरंत ही अपने आप ही बंद हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब इसके वजह से उसके सभी साथी भी काफी परेशान हो गए थे और यहाँ तक कि सारा अपने पावर का यूज करके यहाँ के गेट को तोड़ने की भी कोशिश करती है। लेकिन तभी स्केलेटन उससे कहना लगता है कि तुम्हारी सारी मेहनत पूरी तरह से बेकार है, क्योंकि अब यह ट्रायल खुद हाओचेन को अकेले ही कंप्लीट करना होगा। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब हाओचेन भी इसके लिए रेडी हो गया था, जहाँ पर एक आवाज उसका लीडर सिलेक्शन ट्रायल के फर्स्ट लेवल में welcome करने लगता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हाओचेन यहाँ पर थोड़ा सा परेशान होने लगा था और फिर वो कहना लगता है कि मुझे तो यहाँ पर कोई भी नजर नहीं आ रहा, जबकि इसके पहले वाले ट्रायल में भी तो शुरू होते ही सामने आ जाते थे। लेकिन फिर वो समझ जाता है कि शायद यह ट्रायल उसके सामने वाले स्टोन मॉन्यूमेंट से रिलेटेड है। वहीं उधर स्केलेटन बताने लगता है कि ग्लोरी वाले एरा में तेरह फायर हर्मिट थे, जिनको की दुनिया के किसी भी मैटर से कोई मतलब नहीं होता था।
लेकिन इसके बाद भी किसी की इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि वो इनको इग्नोर कर दे। फिर वो आगे इनसे कहता है क्योंकि अगर वे लोग एक बार किसी तरह से बाहर आ गए तब उसके बाद वे जरूरी पूरे इंसानी लाइफ को पूरी तरह से तबाह कर देंगे। इसलिए भले ही समय के साथ उनका नाम केवल एक टैबू बनकर रह गया, लेकिन केवल मास्टर इलेक्ट्रोलक्स ही उनको सरेंडर करा सकते थे। और फाइनली अब उनमें से बारह हर्मिट के बारे में कोई भी ट्रेस नहीं है। इसके बाद वो इनसे बताता है कि मास्टर इलेक्ट्रोलक्स के पास में ग्यारह हंड्रेड बॉडी गार्ड हैं, जिन्होंने कि एक बार उन सभी को अपने साथ लेकर वॉर शुरू कर दिया और उसके वजह से पूरे ग्लोरियस एरिया में तबाही मच गई। तभी अचानक से हम देखते हैं कि हाओचन के चारों ओर कोई फायर पावर जनरेट हो जाती है। तो क्या आपको लगता है कि हाओचन इस ट्रायल को भी कंप्लीट कर पाएगा? इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आप इसके अगले पार्ट के लिए एक्साइटेड हो तो इस वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट भी जरूर कर देना।